तो इस एपिसोड को शुरू करने से पहले अगर आपने पिछले एपिसोड को नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देख लीजिए ताकि आपको ये एपिसोड अच्छे से समझ में आए। तो चलते इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। हम देखते हैं झांग जीत चुकी होती है और वो कह रही होती है, तुम हार चुके हो। और जैसे कि हमारा एग्रीमेंट था, वर्थ कैरेक्टर क्लास का स्टूडेंट अब से हमारे कंट्रोल में रहेगा और अब यहाँ पे तुम्हारे प्रेजेंस की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जो कि सुनते हुए उसके साथ ही कह रहा होता है कि क्या ऐसा कैसे हो सकता है? तभी वो स्टूडेंट कह रहा होता है, ग्रेट, अब मुझे और मार खाना नहीं पड़ेगा। तभी वो लेडी कह रही होती है, झांग तुमने काफ़ी अच्छा किया है। दूसरी तरफ़ ये सब देखते हुए जियाओ काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है और मनी मन कह रहा होता है, धिक्कार है, मैं एक लेडी से कैसे हार सकता हूँ, ऐसा हो ही नहीं सकता। इसी के साथ वो अपना वेपन बाहर निकालता है और कहता है, मैं इसे एक्सेप्ट नहीं कर सकता, तुम इससे इतनी आसानी से बच नहीं पाओगे। इसी के साथ वो झोंग पर पीछे से अटैक कर देता है, जो कि देखते हुए सुपिंग आगे बढ़ने वाला होता है कि तभी वहाँ पे एक मंकी आते हुए उसे नीचे गिरा देता है, जो कि देखते हुए जियाओ भी काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पे एक आदमी आता है और कहता है, हार की सिचुएशन में ऐसे बेकार सा डिसीज़न लेना ये काफ़ी ज़्यादा बेकार है और बस तुम इसलिए ये सब कर रहे हो क्योंकि तुम जीत नहीं सकते, ये कितना ज़्यादा बेकार है। ये देखते हुए वो लेडी कह रही होती है, ये तो सीनियर है। तो सुपिंग कह रहा होता है, क्या सीनियर, क्या ये वही हेवनली कैरेक्टर क्लास से है? तो वो कह रही होती है, वह अर्थ कैरेक्टर क्लास के ओल्डेस्ट स्टूडेंट है और वो यहाँ के लीडर है। इसी के साथ हम बस उन्हें सीनियर कहते हैं। दूसरी तरफ़ ये सब देखते हुए जियाओ कह रहा होता है, प्लीज़ मुझे जाने दो, अब क्लास एट खत्म हो चुकी है, जहाँ पे पेट रिसोर्सेस को सप्लाई करने के लिए बस सेवन क्लासेस ही बचे हुए हैं। तो अगर तुम मुझे टच करने की हिम्मत भी करते हो तो क्लास फोर से जो तुम्हें पेट रिसोर्स मिलता है वो तुम्हें नहीं मिल पाएगी, तो इसलिए सोचना बंद करो। सीनियर, मैं जियाओ फैमिली से हूँ और हम लोग हमेशा से ही अपने प्रॉमिस पर बने रहते हैं, तो इसलिए मुझे छोड़ो। जो कि सुनते हुए वो जो बंदर होता है वो उसे चाटे मारने लगता है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है कि क्या तुम मुझे मारने की हिम्मत कर रहे हो? तभी वो सीनियर कह रहा होता है, जियाओ तोंग, तुमने हमारी बहुत ही ज़्यादा मदद की, हालाँकि हम अर्थ क्लासेस में सभी अवेलेबल रिसोर्सेज का यूज़ करने की वकालत करते हैं और हमें ये पता है कि क्या सही है और क्या गलत है। इसके अलावा हम में से कुछ लोग पिछले कुछ समय से तुम्हारे काइंडनेस को लेना बंद कर दिया था। और इसी के साथ वो जियाओ के काफ़ी धुनाई करता है, जहाँ पे जियाओ का मुँह सूज गया होता है और वो माफ़ी मांगते हुए कह रहा होता है, सीनियर मैं, मैं गलत था और मैं ऐसा दोबारा नहीं करूँगा, तो प्लीज़ मुझे छोड़ दीजिए। जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है, बाहर में जाओ, अगर तुम दोबारा कभी इस अर्थ क्लास में कदम रखोगे तो मैं जब भी तुम्हें देखूँगा तो मैं तुम्हें मार डालूँगा। जो कि सुनते हुए उसका साथी उसे लेते हुए वहाँ से चले जाता है। ये देखते हुए वो लेडी सीनियर से कह रही होती है, सीनियर आपकी मदद के लिए थैंक यू. तो वो कह रहा होता है, कोई भी बात नहीं है, वैसे भी हमारा एक स्टूडेंट तुम्हारे गाइडेंस के अंदर होने वाला है, तो इसलिए मुझे थैंक यू कहना चाहिए। ये सुनते हुए जॉन कह रही होती है, लेकिन हमने क्लास फोर के जियाओ फेंगशू को नाराज़ कर दिया है, वो सच में आपके पेट रिसोर्स सप्लाई चैनल से कुछ कट कर सकता है और अगर ये क्लास सेपरेशन असेसमेंट के लिए नहीं होता तो क्लास एट अभी भी पेट रिसोर्स के अभी भी पेट रिसोर्स के मामले में कंट्रीब्यूट कर सकती थी। तो सीनियर कह रहा होता है, खैर इसके बारे में चिंता मत करो, लंबे समय से हमारे पास पेट रिसोर्स की कमी है तो ये कोई नई बात नहीं है और हम उसकी धमकी से नहीं डरते हैं, तो उसे अपने पास आने मत दो। वैसे हाँ, अगर तुम्हारी क्लास में क्लास सेपरेशन असेसमेंट फेल हो जाते हैं तो प्लीज़ उदास मत होना, बस सीधे हमसे जुड़ जाना। मैंने पहले से ही तुम्हारे लिए अच्छी जगह तैयार करके रख दी है। ये कहती वो हंस रहा होता है। जो कि देखती है जोंग कहती है, क्या सच में? तो वो लेडी कहती है, इतना सीनियर बनना बंद करो। पागल, जोंग अभी बहुत ही ज़्यादा अच्छा कर रही है। तभी सुबिंग कह रहा होता है, प्लीज़ मुझे माफ़ करो, लेकिन क्या मैं तुम लोगों से कुछ पूछ सकता हूँ? क्या अर्थ क्लास के पास मनी है? तो ये सुनते हुए सीनियर उसे देखते हुए कह रहा होता है, तुमने अभी तक अपने बारे में नहीं बताया है, ब्रदर, बताओ तुम कौन हो? तो ये सुनते हुए वो कह रहा होता है, मैं बस एक ऑर्डिनरी पर्सन हूँ, जो कि पेट्स का बिज़नेस करता है। और मैंने आपको बात करते सुना तो ऐसा लगता है कि यहाँ पे एक अच्छा मार्केट है। तो ये सुनते हुए वो सीनियर कह रहा होता है, मैं इसे इस तरह कहना चाहता हूँ कि जो लोग पेट्स को टेम करने की आर्ट सीखने के लिए बीस्ट इंस्ट्रक्टर अकेडमी में एंटर करते हैं, वो आमतौर पर वेल फैमिली से आते हैं। जो लोग अर्थ क्लासेस में होते हैं, के पास या तो थोड़ी सी ही टैलेंट और पावर की कमी होती है, या फिर उनका फैमिली काफ़ी ज़्यादा बेकार होता है। लेकिन अगर तुम्हारे मन में पैसे कमाने की कोई भी थॉट्स है तो मैं तुम्हें हार मानने की सलाह देता हूँ, क्योंकि ये पैसा उनकी फैमिलीज़ के ज़रिए अपने बच्चों को सक्सेस बनाने में मदद करने के लिए जुटाया जाता है। और अगर तुम मेरे हाथ लग गए तो तुम्हारा भी अंत वैसे ही होगा, जैसे कि अभी इसके साथ हुआ था। ये सुनते हुए जॉन कह रही होती है सीनियर, आपने गलत समझ लिया है। बॉस सू ने मुझे कई बार बचाया है, वो कोई बुरे इंसान नहीं है। तो सुपिंग कह रहा होता है हाँ वो बिल्कुल ठीक है। मैं बस ये जाँच कर रहा हूँ कि क्या यहाँ के लोग मेरी पेट रेंटल सर्विस को अफोर्ड कर सकते हैं या फिर नहीं। ये सुनते हुए जॉन कहती है कि क्या पेट रेंटल कि तुम्हारे पास यहाँ पे पेट्स लाने का कोई रास्ता है? तभी सीनियर कह रहा होता है, तुम शायद स्कूल से नहीं हो, है ना? स्कूल के भीतर पेट मार्केट पर स्कूल का एक तरफा अधिकार है। जब तक तुम्हारे पास उनसे कोई भी कनेक्शन ना हो, तब तक वहाँ से पेट बीस्ट को अंदर लाना ये इम्पॉसिबल है। तो सुपिंग कह रहा होता है, जब तक कोई भी पेट शॉप है, मैं यहाँ पे पेट ला सकता हूँ और इसकी कोई भी लिमिट नहीं है। इसी के साथ सभी लेवल्स अवेलेबल है, जो कि टॉप क्वालिटी के साथ है। ये सुनते हुए वो सीनियर मनीवन कह रहा होता है, अगर वो सच में पेट रिसोर्स की प्रॉब्लम को हल कर सकता है तो फिर ये मेरी एक बड़ी मदद होगी। लेकिन आखिर वो इतना कॉन्फिडेंट कैसे हो सकता है? वो उसे कह रहा होता है तो बताओ तुम्हारे माइंड में क्या चल रहा है? सुपिंग उसे कह रहा होता है कमर्शियल सीक्रेट्स वैसे भी इसे आजमाओ, तुम कुछ भी नहीं खोगे, क्या तुम इसे करना चाहोगे? तो सीनियर कह रहा होता ठीक है, मैं तुम्हें हमारे रीजन के लग्जरी कमर्शियल स्टोर में ले जाऊँगा। और इसी के साथ वो उसे एक बूढ़े आदमी के पास ले जाता है, जहाँ पे वो उसे कह रहा होता है, यहाँ पे कुछ भी बिकाऊ के लिए नहीं है। जो कि देखते हुए वो सीनियर कह रहा होता है, अंकल, अगर आप स्टोर नहीं बेचना चाहते हैं तो कम से कम इसे हमें किराए में तो दे सकते हैं, है ना? बस आपकी कीमत बताइए। तो ये सुनते हुए वो बूढ़ा आदमी कह रहा होता है, ये रेंट के लिए भी नहीं है, ये मेरे दादाजी से मिली मेरी फैमिली की विरासत है। ये सब देखते हुए सुपिंग मनीवन कह रहा होता है, क्या ये एक लग्जरी कमर्शियल स्टोर है? देख के तो बिल्कुल भी नहीं लगता। और वो कह रहा होता है, क्या तुम यहाँ के बॉस नहीं हो और यहाँ पे काम क्यों नहीं हो रहा? तो वो सीनियर कह रहा होता है, ये क्या है, यहाँ तक एक बॉस भी इस एल्डर को बुली नहीं कर सकता। तभी सुपिंग कह रहा होता है, चलो मुझे कोशिश करने दो। और इसी के साथ वो चांसलर से कांटेक्ट करता है, जहाँ पे वो उसे कह रहा होता है, चांसलर मुझ पर एक एहसान करो और मेरे लिए कुछ हैंडल करो जल्दी से, ये सब सेटल कर दो। तो ये सुनते हुए वो चांसलर कह रहा होता है, ठीक है, मैं समझ चुका हूँ। के साथ सुपिंग उस बूढ़े आदमी को एक बड़ा सा बिल्डिंग दिखाता है और कहता है, सर, ये हॉलीलैंड सिटी बेस सिटी के डाउनटाउन एरिया में टॉप टियर का एक स्टोर है। पूरी की पूरी बिल्डिंग यहाँ तक कि सालाना किराया भी आपके लिए कुछ जन्मों तक खाने के लिए काफ़ी होगा। तो क्या आप इसके बारे में सोचेंगे कि आप ट्रेड करना चाहेंगे? तो ये सुनते हुए वो बूढ़ा आदमी काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और कहता है क्या ट्रेड? बिल्कुल मैं ट्रेड करूँगा। सुपिंग कह रहा होता है, चलो फिर ट्रेड के लिए कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। ये सब देखते हुए वो सीनियर काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और कहता है, ये क्या बकवास है? तो पैसे का पावर क्या ये पेट इंडस्ट्री सच में इतना ज़्यादा प्रॉफिटेबल होता है? और वैसे वो छोटी सी जगह के साथ क्या करने का प्लान बना रहा है? दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि सुपिंग उस स्टोर के अंदर एंटर करता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है। कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के बाद अब ये स्टोर मेरा हो चुका है। इसी के साथ वो सिस्टम से कह रहा होता है, सिस्टम मैं इस स्टोर को little rascal pet store franchise से शामिल करना चाहता हूँ। तो इंक्यूबेशन के लिए केओस स्पिरिट पूल को एक्टिवेट करो। एंड इसी के साथ साथ ये जो एपिसोड है वो यहाँ पर खत्म होता है। तो बताओ तुम्हें ये सीरीज़ कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। इसी के साथ हमारे सेकंड सीरीज़ को भी देख लो, लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और हाँ, हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।